Hi guys so guys हम ये जो चैप्टर कवर कर रहे थे, जो कि हमारा इग्नू का B H D one hundred thirty one का फ़र्स्ट ब्लॉक जो फ़र्स्ट ब्लॉक था, यानी पहला जो खंड था गाइस उसको हम लोग कवर कर रहे थे, है ना गाइस बट आज हम लोग फ़र्स्ट ब्लॉक को कंप्लीट कर लिए हैं और हम सेकंड ब्लॉक को पढ़ेंगे, जो कि खंड दो का है। सो सो गाइस हम इसको स्टार्ट करते हैं। ओके सो हमारा जो सेकंड ब्लॉग है, यानी कि खंड दो का है तो उसमें हम लोग भक्ति काव्य धारा के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? सो हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। ओके तो हमारा जो खंड दो का है गाइस, जो कि भक्ति काव्य धारा है, ठीक है? तो जो हम लोग पढ़ेंगे, जैसे कि भक्ति जो काव्य धारा है, उसको चार भाग में डिवाइड किया गया है। जैसे कि आप देखोगे, फ़र्स्ट जो हमारा दिया हुआ है, संत काव्य धारा है, सेकंड है हमारा सूफी काव्य धारा है, एंड थर्ड है हमारा कृष्ण भक्ति काव्य धारा है, और फोर्थ है हमारा राम भक्ति काव्य धारा, ठीक है? तो हम इन चारों चीज़ों को मतलब पढ़ेंगे इस सेकंड ब्लॉग में। सो हम लोग फ़र्स्ट आज पढ़ते हैं संत काव्य धाराएँ, ओके? सो संत काव्य धाराएँ में हम लोग पहले इसकी रूपरेखा देख लेते हैं। जैसे कि पहला जो हम लोग पढ़ेंगे, उद्देश्य क्या था, प्रस्तावना, फिर निर्गुण भक्ति धारा और संत काव्य के बारे में पढ़ेंगे। फिर आप देखोगे 4.3 में जो दिया हुआ है प्रमुख निर्गुण जो संत कवि थे उनके बारे में, आई I mean उनकी रचनाओं के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और 4.5 में जो दिया हुआ है निर्गुण संत काव्य का भाव क्या था, पक्ष, उसको बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। और हमारा जो नेक्स्ट है निर्गुण संत काव्य पर अन्य दार्शनिकों का क्या, मैंने जो दार्शनिक थे ना उनका क्या प्रभाव था, ठीक है। एंड लास्ट जो है हमारा निर्गुण संत काव्य का अभिव्यंजन पक्ष क्या था, ठीक है। तो ये सब के बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। सो हम लोग फर्स्ट देखते हैं जो कि उद्देश्य, यानी कि हम लोग इस चैप्टर को पढ़ के हम लोग क्या-क्या बता पाएंगे संत जो हमारे काव्य थी उनके बारे में, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं जैसे पहला पॉइंट दिया हुआ है कि भक्ति काव्य में निर्गुण की अवधारणा के बारे में हम बता सकेंगे। एंड सेकंड जो है हमारा संत काव्य की अवधारणा और उसके अर्थ विकास की जानकारी दे पाएंगे, ठीक है। यानी कि संत जो काव्य थे ना उनकी अवधारणा और उनका अर्थ क्या था, उसका विकास, उसके बारे में हम लोग बता पाएंगे। एंड थर्ड जो है हमारा निर्गुण संत कवियों की परंपरा के विषय में बता पाएंगे, यानी कि निर्गुण इसमें ही आता है तो इसकी क्या-क्या परंपराएं थी कवियों की उसके बारे में हम बता पाएंगे। एंड लास्ट इज़ दैट निर्गुण संत काव्य के भाव पक्ष तथा अभिव्यंजन पक्ष के बारे में जानकारी दे पाएंगे, ठीक है। तो हम लोग थोड़ा सा प्रस्तावना देख लेते हैं कि प्रस्तावना में हमारा क्या दिया हुआ है।
सो प्रस्तावना में जैसे दिया हुआ है कि भक्ति आंदोलन जो था हमारा सवा तीन सौ साल, यानी कि सवा तीन सौ, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर ब्रैकेट में दिया हुआ है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार तेरह सौ अठारह से सोलह सौ तैंतालीस ईस्वी तक मतलब ये फैला हुआ था, जिसमें सामाजिक, साहित्य, आध्यात्मिक, सांस्कृतिक आंदोलन था, ठीक है। तो ये सब चीज़ें इसमें आती है भक्ति आंदोलन में और ये पाठ भी इसी में आता है। तो पूरे भक्ति आंदोलन की कुछ समान विशेषता रही, ठीक है, जिसके बारे में आप हम लोगों ने पीछे भी पढ़ा था गाइस इसके बारे में, ठीक है। तो हम नीचे थोड़ा सा इसको देखते हैं, जैसे कि निर्गुण जो भक्ति काव्य धारा की उपासना भक्ति के आधार पर दो शाखाओं में विभाजित है। यह शाखाएँ हैं हमारी, देखो दो शाखाओं में विभाजित है। आप इसको याद कर सकते हो कि ये जो हमारी जो शाखाएँ थी, यानी कि ये जो निर्गुण जो भक्ति काव्य थे ना, उसकी दो शाखाएँ थी। पहले आप जैसे देख सकते हो कि हमारा ज्ञान ज्ञान मार्गी कवि इसके अंदर में आते हैं संत काव्य धारा, और सेकंड जो है हमारा प्रेम मार्गी, इस कवि में सूफी कवि मतलब सूफी के जो काव्य धाराएँ थी वो भी आते हैं, ठीक है। तो इसमें हम लोग बहुत जैसे विद्वान हैं जो, यानी कि इसमें जो भी हमारे कवि थे ना, जैसे कि कबीरदास जी, रैदास जी, दादूर आदि, ये सब जो थे ना वो ज्ञान मार्गी संत कवियों में आते थे, ठीक है। तो ये सब के बारे में हम लोग जानेंगे। सो हम लोग फर्स्ट जो देखते हैं कि निर्गुण भक्ति धारा और संत काव्य क्या थे। निर्गुण भक्ति धारा और संत काव्य, ठीक है। तो अवधारणा और अर्थ का विकास, कहने का मतलब ये जो निर्गुण भक्ति धारा थी या फिर आप इसको संत काव्य बोल सकते हो, तो इसकी अवधारणा क्या थी और इसका अर्थ, यानी इसके अर्थ को हम लोग अच्छे से समझेंगे, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि निर्गुण भक्ति धारा में ईश्वर को निर्गुण निराकार माना गया है, ठीक है। मतलब निर्गुण का मतलब क्या होता है कि इसमें जो भी कवि थे ना, उनकी जो भी रचनाएं थी उसमें उन्होंने ईश्वर को निराकार यानी निरूप, यानी उनका कोई रूप ही नहीं है, इस रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया है, ठीक है। इसलिए इसको निराकार माना गया है, ठीक है। इसकी दो उपशाखाएं थी, ठीक है, इसकी दो उपशाखाएं थी। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे कि ज्ञान मार्गीय, जिसमें आते हैं हमारे संत काव्य, ठीक है, संत काव्य इसके अंदर में आते हैं हमारे, और जो हमारे प्रेम मार्गीय काव्य है उसमें सूफी काव्य आते हैं, ठीक है। तो हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे आज इसमें। तो ज्ञान मार्गीय काव्य धारा को संत काव्य भी कहा जाता है, ठीक है। आप इसको शॉर्ट पॉइंट में नोट कर सकते हो कि ये जो ज्ञान मार्गीय काव्य धारा है वो को संत काव्य भी कहा जाता है। तो अब संत काव्य का अर्थ क्या होता है, ठीक है। तो अब जो संत काव्य होते हैं उसका मीनिंग क्या होती है, तो संतों के द्वारा, मतलब हम लोग अभी काव्य के बारे में पढ़ रहे हैं कि संतों के द्वारा रचा गया जो काव्य होता है, यानी जो संत यानी जो साधु होते हैं ना, उनके द्वारा जो रचा गया जो काव्य होता है ना, उसे हम लोग संत काव्य कहते हैं, ठीक है। सामान्य संत जो शब्द का अर्थ होता है कोई भी सदाचारी पति पवित्र मात्र व्यक्ति। कहने का मतलब देखो, जो संत, संत सबसे हमें पता चलता है संत किसे कहा जाता है, जो कि मतलब परमात्मा जैसे होते हैं। कहने का मतलब उनका जो मन होता है वो एकदम साफ होता है, आई I mean mean, एकदम जैसे कि उनको बहुत ज्ञान होता है, वो हर चीज़ को एक ऐसे मतलब वो दूसरे इंसानों से थोड़े अलग होते हैं। उनका जो व्यवहार होता है वो अच्छा, आई I mean mean, बहुत जैसे दयालु पूरा बोल सकते हो ऐसा होता है, इसलिए उन्हें संत या साधु महात्मा कहा जाता है। बोलते हैं हम लोग ना कि घर में जैसे कोई संत आया है तो उसकी सेवा की जाए, यानी उनको बहुत इज्जत दिया जाता है, आप बोल सकते हो। इसलिए प्राचीन जो शब्द हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं उसमें भी आप देख सकते हो कि संत को काफ़ी बड़ा महान बोला जाता है, गुरु के जैसा उनको बोला जाता है। तो यही एक अंतर होता है संत में और इंसान में। इंसान तो मतलब जैसे नॉर्मली तो हम लोग गलती वगैरह करते हैं, पर जो संत होते हैं ना वो एकदम जैसे ज्ञानी बोल सकते हो आप, वो इस तरह के होते हैं, ठीक है। इसलिए उनको पवित्र आत्मा कहा गया है, ठीक है। संत का यह परिभाषिक अर्थ कुछ व्यापक है, आप इसको थोड़ा बड़ा से भी बोल सकते हो। यह सब विकसित होते हुए भी एक अर्थ रूट होता है, यानी कि यह विकसित है बट इसका भी एक मीनिंग है, आप इसको अपने हिसाब से बोल सकते हो, ठीक है। जैसे कि कबीर, जो कबीर तो थे वो एक संत भी थे, ठीक है, तो उनको इसलिए रखा गया है ज्ञान मार्गीय कवियों के द्वारा, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट जो देखते हैं, जो हमारा नेक्स्ट में दिया हुआ है कि निर्गुण, निर्गुण धाराओं में ज्ञान मार्गीय का अर्थ और दृष्टिकोण क्या है, ठीक है। तो हम लोग इसको देखते हैं कि ब्रह्म के निर्गुण अर्थात सत्वादी गुणों से रहित अथवा उनसे परे रहने वाले रूप को लेकर चलने वाले भक्त कवियों को निर्गुण धारा का कवि कहा जाता है ना। कहने का मतलब कि जो लोग यानी कि सत्संग, उनका जो गुण होता हो ना, सत्संग वाला गुण हो, उसको लेकर जो निर्गुण धारा में जो कवि आते हैं ना, उन्हें संत कहा जाता है, संत कवि, ठीक है। जिन भक्त कवियों ने इस निर्गुण ब्रह्म को प्राप्त करने के लिए ज्ञान को साधन बनाया, उन्हें ज्ञाना मार्गीय कहा जाता है, ठीक है। जैसे कबीर आदि ज्ञान मार्गीय निर्गुण धारा के कवि थे, ठीक है। तो आप ऐसे शॉर्ट पॉइंट में इसको नोट कर सकते हो कि ज्ञान मार्गीय निर्गुण धारा के कवि किसे कहा जाता है, तो आप इनको याद कर सकते हो कबीर जी को।
इन्होंने निर्गुण ब्रह्म को प्राप्त करने के लिए मुख्य ज्ञान को साधन बनाया, वे ज्ञान मार्गीय निर्गुण धारा के कवि कहलाए, ठीक है। तो ऐसे भी आप लिख सकते हो कि ज्ञान मार्गीय निर्गुण धारा के कवि कौन कहलाए, तो आप यहाँ पर इसको पॉइंट आउट करके लिख सकते हो कि ज्ञान को साधन बनाया, वे ज्ञान मार्गीय निर्गुण धारा के कवि कहलाए, ठीक है। जैसे कि जयश्री और अन्य सूफी कवि प्रेम मार्गीय निर्गुण धारा के कवि थे, ठीक है। इसका अर्थ यह नहीं कि ज्ञान मार्गियों के यहाँ प्रेम का अथवा अभाव अथवा प्रेम मार्गियों के यहाँ ज्ञान का मतलब ज़्यादा है, ठीक है। यह विभाजन ज्ञान अथवा प्रेम की प्रधान के आधार, मतलब इसका मतलब ये नहीं कि ये जो ज्ञाना मार्गीय थे या फिर ये जो प्रेमा मार्गीय थे दोनों में अंतर है। कहने का मतलब ज्ञान तो दोनों में ही था ना, इसीलिए, ठीक है। अब हम लोग नीचे देखते हैं जो कि है हमारा, हाँ, जो कि हमारा दिया गया है निर्गुण संत परंपरा, निर्गुण संत परंपरा। सो गाइज अब हम लास्ट जो करेंगे जो कि है हमारा निर्गुण संत परंपरा के बारे में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो ये जो हमारे संत जो परंपरा के जो थे ना हमारे निर्गुण संत कवियों की परंपरा का जो आरंभ है आप देख सकते हो गाइस, जो कि हमारा ईसाई की बारहवीं यानी ईसा मसीह जब थे उसकी बारहवीं शताब्दी में जयदेव से होता है, ठीक है। किसके द्वारा होता है आप इसको नोट आउट कर सकते हो, जयदेव के द्वारा होता है, ठीक है। और इनके कुछ जो पद थे ना वो आदि ग्रंथ में संग्रहित है, यानी आदि ग्रंथ में इसको संग्रहित करके रखा गया है, ठीक है। यह पद निर्गुण भाव के हैं। साधारणतः माना जाता है कि गीत गोविंद के रचयिता जयदेव है, ठीक है। तो आप इसको भी लिख सकते हो कि गीत गोविंद के जो रचयिता है वो कौन है, गीत गोविंद है, ठीक है। आप इसको भी नोट आउट कर सकते हो, ठीक है। और यह एक ही नहीं किंतु दोनों के काव्य की वस्तु और शैली में इतना अंतर है कि दोनों को एक मानना असंभव है। इस परंपरा इस परंपरा में जो हमारे तेरहवीं शताब्दी में मराठी और हिंदी दोनों में भजन लिखने वाले रामदेव हुए, ठीक है। यानी इस परंपरा में, यानी दोनों में, दोनों का कहने का मतलब ये जो प्रेमाश्री है और ये जो ज्ञाना, ये दोनों में इन्होंने अपने भजन लिखे हैं, ठीक है। और गुरु ग्रंथ जो साहब है उन इनके आठ से भी अधिक जो पद है वह संग्रहित है, ठीक है। इसमें नामदेव जो हमारे उच्च कोटि के संत और कवि थे, कबीर के गुरु रामानंद इस परंपरा की तीसरी कड़ी है। किंतु हिंदी में संत काव्य की रूढ़ी नींव रखने वाले, उसे समान बनाने वाले और सबसे अधिक जो प्रतिभाशाली कवि जो थे वो कबीरदास जी, ठीक, कबीरदास जी, ठीक है। यानी संत जो काव्य धाराएँ थी ना उसमें सबसे महत्वपूर्ण हमारे कबीरदास जी हुए, ठीक है।
कबीर जिन रामानंद के शिष्य, तो आप कबीर जी किसके शिष्य थे, यानी कबीर जी के जो गुरु थे वो हमारे रामानंद जी थे, ठीक है, वो इनके गुरु थे कबीरदास जी के। उनके शिष्य निर्गुण संत परंपरा के महत्वपूर्ण संत कवि सिद्ध हुए। इनमें आप इसका ये सब जो नाम दिया हुआ है ना गाइस, आप इसको शॉर्ट पॉइंट में नोट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है पीपा, सेना, धना, रैदास, सुरसरी आदि विशेष रूप से उल्लेखनीय है। किसमें? हमारे संत काव्य धाराओं में। इस माने ये जो ये सब इनके शिष्य बोल सकते हो आप कबीरदास जी के। और ये भी बहुत मतलब इस समय में काफ़ी इनकी रचनाएं लिखी गई है, इन्होंने लिखा है। सो कबीर आदि इन संतों के शिष्य शिष्यों की लंबी परंपरा हिंदी में चली है और आज भी चली आ रही है। इन्होंने अनेक पंथों और गतियों की स्थापना की। ऊपरी उल्लेखनीय संतों के अतिरिक्त इस परंपरा से संदा, बाहरी साहित्य, कमाल, दादू, सूरदास और मतलब ये सब नाम आप दिया हुआ है ना, आप इस सबको याद कर सकते हो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में। ओके गाइस, तो हम इस वीडियो में इतना करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्रमुख निर्गुण संत कवियों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। सो गाइस, अभी के लिए बाय।